Hello everyone, welcome to our channel Lata Shikshan Sansthan. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आप सबके समक्ष झारखंड से रिलेटेड झारखंड जीके का टॉपिक वाली क्लास लेकर आई हूँ, जिसमें आपका टॉपिक है झारखंड के राजकीय प्रतीक चिन्ह, वैज्ञानिक नाम एवं उसकी विशेषताएँ। तो इस क्लास में हम लोग पूरी डिटेल जानेंगे, विस्तार पूर्वक जानेंगे कि झारखंड के कौन कौन से प्रतीक चिन्ह हैं, उसके वैज्ञानिक नाम क्या है और उसकी विशेषताएँ क्या हैं। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि इसी तरह से झारखंड से रिलेटेड बेहतरीन क्लास आपको हमेशा देखने को मिले और जब भी मैं क्लास अपलोड करूं, वीडियो अपलोड करूं, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। साथ ही जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ शेयर करें, ताकि उन्हें भी हमारे झारखंड से रिलेटेड बेहतरीन क्लास देखने को मिले और उन्हें भी कुछ हेल्प हो जाए। ये टॉपिक, ये सेशन जो है JssccglJhpoliceJhsiLatamamLss के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही अगर आप झारखंड के किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, झारखंड की police, forest guard, SI, constable, तो उन सभी एग्जाम्स के लिए भी आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा और काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है। एक बात मैं और बता दूं कि हमारे चैनल के माध्यम से झारखंड से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट करवाई जाती है, झारखंड जीके का टॉपिक वाइज क्लास होती है और थ्योरी क्लासेज भी करवाई जाती है। जो पहले से जुड़े हुए हैं उन्हें तो पता ही होगा, जो न्यू है उन्हें भी पता होनी चाहिए कि कौन-कौन सी क्लासेज होती हैं। तो इन सारी चीज़ों की क्लासेज जो है हमारे चैनल के माध्यम से रेगुलर प्रोवाइड की जाती है। तो आप हमारे चैनल के माध्यम से इसी तरह से जुड़े रहें और अपनी तैयारी को बेहतर करें। अब क्लास को स्टार्ट करते हैं। झारखंड के राजकीय वृक्ष। सबसे पहले जानेंगे कि झारखंड के राजकीय वृक्ष है क्या। तो जैसा कि आप सबको पता होगा और इस वृक्ष से आप लोग सभी परिचित होंगे कि झारखंड का राजकीय वृक्ष जो है साल है, जिसे हम लोग सखुआ वृक्ष के नाम से भी जानते हैं। I hope आप लोग देखे भी होंगे इस वृक्ष को, जो झारखंड से है, झारखंड से बिलोंग करते हैं वो तो देखे ही होंगे। और वो वृक्ष क्या है इसका मैं चित्र भी दिखाना चाहती हूँ। ये है आपका झारखंड के राजकीय वृक्ष सखुआ वृक्ष। और इस वृक्ष से आप सभी परिचित होंगे, आप सभी रियल में भी इस वृक्ष को देखे होंगे। क्या है झारखंड का राजकीय वृक्ष? तो आपका सखुआ वृक्ष जो है झारखंड का राजकीय वृक्ष है, यही है आपका सखुआ वृक्ष। तो ये तो हम लोगों ने जाना कि झारखंड का राजकीय वृक्ष सखुआ वृक्ष है। अब हम लोग जानते हैं इसके वैज्ञानिक नाम क्या है। सखुआ वृक्ष का वैज्ञानिक नाम है आपका सोरिया रोबुस्टा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। तो इस चीज़ को आप स्किप नहीं करेंगे, वीडियो को पूरी देखेंगे तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी।
क्या है सखुआ वृक्ष का वैज्ञानिक नाम? साइंटिफिक नाम है इसका सोरिया रोबुस्टा। और इस वृक्ष की विशेषता क्या है? तो इस वृक्ष की विशेषता है आपका झारखंड की जनजातियों का पूजनीय वृक्ष है। तो इस वृक्ष को झारखंड का राजकीय वृक्ष बनाने का कुछ मकसद होगा, कुछ विशेषताएँ होंगी। तो वो विशेषता क्या है? तो झारखंड का, झारखंड के जनजातियों के द्वारा सखुआ वृक्ष की पूजा की जाती है और जनजातियों का एक प्रकार का पूजनीय वृक्ष माना जाता है। अब हम लोग देखते हैं अगला प्रतीक चिन्ह को। अगला प्रतीक चिन्ह है आपका झारखंड के राजकीय पशु। झारखंड का राजकीय पशु है आपका हाथी, जिसे हम लोग इंग्लिश में एलिफेंट कहते हैं। और इस पशु से भी आप लोग भली भांति परिचित होंगे, कैसा होता है, कैसा दिखता है हाथी, आपको इन सभी चीज़ों के बारे में पता होगा। क्या है झारखंड का राजकीय पशु हाथी है? तो हाथी का भी कुछ वैज्ञानिक नाम है। वो हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या है? ये है आपका हाथी का वैज्ञानिक नाम एलिफस मैक्सिमस। क्या है? एलिफस मैक्सिमस जो है हाथी का वैज्ञानिक नाम है। अब इसकी भी कुछ विशेषताएं हैं। राजकीय पशु बनाया गया हाथी को माना गया है, तो क्यों माना गया है? इसकी विशेषता है आपका दलमा वन्य जीव अभ्यारण्य हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। झारखंड में जो दलमा वन्य जीव अभ्यारण्य है ये क्यों प्रसिद्ध है? तो ये हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। और मैं हाथी का भी पिक्चर दिखाना चाहूँगी, चित्र दिखाना चाहूँगी। ये है आपके स्क्रीन में हाथी का चित्र, जो कि झारखंड के राजकीय पशु हैं। अब हम लोग देखते हैं अगला राजकीय प्रतीक चिन्ह। अगला राजकीय प्रतीक चिन्ह है आपका झारखंड के राजकीय पक्षी। झारखंड का राजकीय पक्षी है आपका एशियाई कोयल। क्या है? एशियाई कोयल है आपका झारखंड का राजकीय पक्षी, जिसका वैज्ञानिक नाम है, एशियाई कोयल का वैज्ञानिक नाम है एडिनोमस स्कोलोपेसियस। एडिनोमस स्कोलोपेसियस जो है झारखंड के राजकीय पक्षी एशियाई कोयल का वैज्ञानिक नाम है, साइंटिफिक नाम है। अब इसकी विशेषता क्या है? तो इसकी सबसे बड़ी विशेषता है कि ये एशियाई कोयल जो है झारखंड की राजकीय पक्षी तो है ही, साथ ही ये पुदुचेरी की, पुदुचेरी के भी राजकीय पक्षी है। और पुदुचेरी क्या है? तो आपके भारत के, हमारे भारत के एक केंद्र शासित प्रदेश है, जहाँ की राजकीय पक्षी क्या है? राजकीय पक्षी है आपका एशियाई कोयल। और ये एशियाई कोयल ही हमारे झारखंड के भी राजकीय पक्षी है। तो मैं राजकीय पक्षी एशियाई कोयल का भी चित्र दिखाना चाहती हूँ, उसका पिक्चर दिखाना चाहती हूँ। और ये है आपके स्क्रीन में झारखंड के राजकीय पक्षी एशियाई कोयल का चित्र।
अगला प्रतीक चिन्ह हम लोग देखते हैं और अगला प्रतीक चिन्ह है आपका झारखंड के राजकीय पशु, सॉरी पुष्प। झारखंड के राजकीय पुष्प यानी कि फूल। झारखंड का राजकीय पुष्प क्या है, फूल क्या है? तो आपका है पलाश का फूल। झारखंड का राजकीय पुष्प आपका पलाश का फूल है, जिसका वैज्ञानिक नाम है, पलाश फूल का वैज्ञानिक नाम है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। क्या है? ब्यूटिया मोनोस्पर्मा जो है पलाश का वैज्ञानिक नाम है, जो कि झारखंड के राजकीय पुष्प है। अब इसकी क्या विशेषता है? तो इसकी विशेषता है, पलाश फूल की विशेषता जो है झारखंड के राजकीय पुष्प है। पलाश फूल को जंगल का आग भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? झारखंड में जंगल का आग भी कहा जाता है। किस फूल को? तो पलाश फूल को, यानी कि फ्लेम ऑफ फॉरेस्ट। और ये है आपकी स्क्रीन में पलाश का फूल, जो कि बहुत ही खूबसूरत दिखता है, बहुत ही सौंदर्य एकदम दिखने में लगता है। ये पलाश का फूल जो है बसंत ऋतु के आगमन का संदेश देता है और बसंत ऋतु आने से पहले यह फूल पूरी तरह से खिल जाता है। तो ये है हमारे झारखंड की सुंदरता, झारखंड का सौंदर्य। और झारखंड का राजकीय पुष्प क्या है? तो आपका है पलाश का फूल। अब हम लोग अगला देखते हैं झारखंड का राजकीय भाषा। झारखंड का राजकीय भाषा है आपका हिंदी भाषा। और इसकी विशेषता क्या है? तो इसकी विशेषता है आपका झारखंड का प्रथम राजकीय भाषा है। हिंदी क्या है? झारखंड का प्रथम राजकीय भाषा है। और द्वितीय राजकीय भाषा क्या है? तो आपका है उर्दू, संथाली, यानी कि द्वितीय राजकीय भाषा में कई भाषा है, लेकिन प्रथम राजकीय भाषा झारखंड की कौन सी है? तो झारखंड की प्रथम राजकीय भाषा आपका हिंदी भाषा है। तो ये है, इतना ही है आज का क्लास। आई होप आप सबको अच्छा लगा होगा। कैसा लगा क्लास कमेंट करके बताइएगा। आज का टॉपिक कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो भी कमेंट कीजिएगा, और किसी तरह की कोई डाउट रह गया तो वो भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही अगर आपको और किसी भी टॉपिक में क्लास चाहिए तो ये भी आप कमेंट कर सकते हैं। तो आज की क्लास छोटा सा है, टॉपिक वाली क्लास थी। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। तो आज का क्लास यहीं तक रखते हैं। और फिर मैं एक बार बोलूँगी कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर से ऑन कर लीजिए, ताकि इसी तरह से झारखंड से रिलेटेड बेहतरीन क्लास आपको हमेशा देखने को मिले। और अगर क्लास अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो लाइक कर सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। और जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ताकि उन्हें भी इसी तरह के झारखंड से रिलेटेड क्लास देखने को मिले और उन्हें भी कुछ हेल्प हो जाए। तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।